नमस्कार। तो आ गई हैं सर्दियाँ। तो बनाए सर्दियों में गर्मा गर्म सूप, जो कि बहुत ही आसानी से जल्दी से बन करके तैयार हो जाएगा और इतना स्वादिष्ट बन करके तैयार होगा कि आप भी बार बार इस सूप को बनाएँगे और बच्चे भी बहुत ही आसानी से इसको पियेंगे और ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसमें पूरी वेजिटेबल्स इसमें हम डालेंगे, वेजिटेबल सूप है वैसे ये। तो सबसे पहले आपको चार टमाटर ले लेने हैं, ढाई सौ ग्राम करीबन लौकी और ले लेना है पत्ता गोभी। पत्ता गोभी डेढ़ कटोरी मैं करीबन काटूँगी और लेना है दो प्याज, दो आलू और एक गाजर। और साथ में ले लेना है नमक एक छोटा चम्मच, काली मिर्च पाउडर एक चौथाई चम्मच और ले लेना है सिरका एक बड़ा चम्मच, ये मतलब सिरका मतलब विनेगर, और ले लेना है सोया सॉस एक बड़ा चम्मच, मक्खन दो छोटे चम्मच, इसकी जगह आप घी का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास मक्खन नहीं है तो। और फिर अब क्या करेंगे, जो सब्जियाँ हैं इनको सभी को मैंने बड़े-बड़े पीसेस में काट लिया है, देख सकते हैं सभी चीज़ों को बड़े-बड़े पीसेस में काट लिया है। और जो पत्ता गोभी है इसको इस तरह से एक कटोरी में काट लिया है और आधी कटोरी मैंने अलग से रखा है। अभी क्या करना है, कुकर ले लीजिए और कुकर में डाल दें सारी सब्जियाँ, एक एक करके सारी सब्जियाँ डाल दें। और अगर आपको लग रहा है कि आपको कोई सब्जी ज़्यादा करनी है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, टमाटर ज़्यादा रखना चाहते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि इसमें लौकी डाली उसका टेस्ट आएगा तो लौकी का बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आएगा, एकदम बिल्कुल स्वादिष्ट सूप बन करके ये तैयार होगा, जिससे आप किसी को पता ही नहीं लगेगा कि आपने इसमें लौकी डाली है या गाजर टमाटर ऐसा कुछ डाला है। वैसे टमाटर का तो लगेगा कि डाला है। और फिर डाल देना उसमें नमक और डाल देंगे इसमें दो कटोरी जितना पानी, क्योंकि जो सब्जियाँ हैं वो भी पानी छोड़ेंगी। तो बस इसको दो से तीन सीटी ले लें और फिर गैस बंद कर दें। और फिर क्या करेंगे, इस तरह से देख लें कि सारी सब्जियाँ अगर पक गई हैं तो इसको ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद क्या करें, इनको बिल्कुल बारीक सा पीस लें। ध्यान रहे ठंडा होने के बाद ही इनको पीसें, नहीं तो क्या है बहुत गरम गरम सा जार हो जाएगा, इसलिए इसको ठंडा होने पर ही पीसें। बिल्कुल बारीक सा आपको इसको पीस करके तैयार करना है, कोई पानी नहीं डालना है। जैसा आपने कुकर में पानी डाल करके पीसा है बस वैसा का वैसे आपको पीसना है। और इस तरह से छन्नी में अच्छे से छान लें, जिससे ये जो टमाटर का कूचा रहेगा या गाजर का किसी भी चीज़ का रहेगा तो वो एकदम साइड हट जाएगा। तो ये देख सकते हैं मैंने बढ़िया से इसको छान लिया है। अब मैं इसमें कोई पानी वगैरह ऐड नहीं करूँगी, अगर आप चाहते हैं तो आप बाद में ऐड कर सकते हैं। कढ़ाई ले लें, कढ़ाई में डाल देंगे मक्खन। मक्खन नहीं है तो आप घी का यूज़ कर लें। और जो आधी कटोरी पत्ता गोभी मैंने बताई थी उसको डाल दें, अच्छे से लाल होने तक सिकने दें। और उसके बाद जो ये हमने बैटर बनाया है उसको डाल दें और अच्छे से इसको मिक्स कर लें और थोड़ी देर तक इसको उबलने दें। दो तीन उबाल आ जाए उसके बाद इसमें डाल देंगे काली मिर्च पाउडर, अगर आपको काली मिर्च का पाउडर नहीं पसंद है तो आप नहीं भी डाल सकते हैं। जब ये उबल जाए उसके बाद गैस बंद करके डालेंगे सोया सॉस और विनेगर, सिरका, और अच्छे से इसको मिक्स कर लें। गैस बंद करने के बाद ही ये दोनों चीज़ें डालें और फिर देख सकते हैं ये जो वेजिटेबल सूप है वो बन करके रेडी है। आप इसको घर पर बना करके ज़रूर सभी को खिलाएं, सभी को बेहद ही पसंद आएगा। ठंड में तो स्पेशली आप इसको बनाएं क्योंकि ठंड में सब्जियां अधिकतर आती हैं, तो ठंड में इसको बना करके खिलाएं। तो देख सकते हैं ये जो वेजिटेबल सूप है वो बन करके बिल्कुल रेडी है। अगर आपको मेरा सूप और मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर।